नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय रिजर्व बैंक की भर्ती निकाली गई है, जिसमें जो टोटल पोस्ट है वो 841 है। आयु सीमा अठारह से तीस वर्ष रखी गई है। आप जानकारी के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। वीडियो में आपको स्टार्टिंग डेट कब से है, लास्ट डेट कब है, कितनी पोस्ट है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का क्या रहेगा, चाहे वो एजुकेशन से रिलेटेड हो या एज क्राइटेरिया क्या है, फीस क्या रहेगी, जो एप्लीकेशन फॉर्म का मोड है वो ऑनलाइन है या ऑफलाइन है, और सिलेबस और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, इसके बारे में मैं आपको डिटेल्स में इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। दोस्तों समय समय पर आपको हमारे चैनल पे सभी जो लेटेस्ट रिक्रूटमेंट की जो पोस्ट निकाली जाती है उनके बारे में वीडियो आपको प्राप्त होते रहेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आइए दोस्तों, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आरबीआई के द्वारा जारी किया गया है 841 पोस्ट के लिए जो ऑफिस अटेंडेंट की है, तो उनके लिए क्या-क्या प्रोसीजर है और आप किस तरीके से इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये recruitment post for the post of office attendant की ये वैकेंसी निकाली गई आरबीआई के द्वारा। टोटल पोस्ट है दोस्तों वह है 841, 841 है और इसका जो एप्लीकेशन मोड रहेगा दोस्तों वो रहेगा ऑनलाइन का। आपको ऑनलाइन किस तरीके से करना है, आपको W W W dot R B I dot O R G dot in ये वेबसाइट है, इस पर जाके आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक शो करेगा, तो यहाँ से आपको अप्लाई करना है। आपको किसी भी तरह कोई इश्यू आता है, कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और मैं पूरा प्रयास करूंगा कि आपको जो भी इश्यू आ रहा है उसका आपको सॉल्यूशन प्रदान कर सकूं। अगर फिर भी कोई भी दिक्कत रहती है तो अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे तो इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है आपको किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप आपको फिल करना है उसका मैं आपको एक सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा, लेकिन ये आपकी रिक्वेस्ट पे ही बनाया जाएगा। तो अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे तो मैं आपका आपके लिए ये सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा। तो दोस्तों बात करते हैं इसकी जो वेबसाइट का जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म हुआ कब से स्टार्ट है, तो ये 24 फरवरी 2021 से स्टार्ट है और इसकी लास्ट डेट है वो 15 मार्च 2021 है। तो अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो इसका अप्लाई कर दीजिए 15 मार्च से पहले। और इसकी जो पेमेंट फ़ीस है वो आप 24 फरवरी से 15 मार्च के बीच में अब इसकी फ़ीस भी जमा करवा सकते हैं। अब इसकी जो EXAM Date है दोस्तों वो ऑनलाइन होगा आपका exam, CBT computer based test रहेगा और इसकी जो डेट है वो भी इन्होंने अभी जारी कर दी है 9 अप्रैल और 10 अप्रैल को इसकी जो ऑनलाइन डेट है एग्ज़ाम की वो भी इन्होंने जारी कर दी है। अब दोस्तों बात करते हैं कि इनकी जो पोस्ट है उनका डिवाइडेशन किस तरीके से किया गया है। इनका सभी कैटेगरीज में जैसे S C, S T, O B C, E W S, general, इनके लिए अलग-अलग सिटीज़ में जहाँ आरबीआई के ऑफिस हैं तो वहाँ के लिए इन्होंने अलग-अलग डिवाइडेशन किया है। अब जैसे सबसे पहले बात करते हैं अहमदाबाद के लिए, तो अहमदाबाद का आरबीआई का ऑफिस है उसमें एसटी के लिए कोई पोस्ट नहीं है, एसटी के लिए है तीन, एससी के लिए नहीं है, ओबीसी के लिए बाईस है, ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच है, जनरल के लिए बीस है। टोटल पचास पोस्ट प्रस्तावित की गई है। यहाँ पे फिजिकल हैंडीकेप के लिए दिया गया है और एक्स सर्विसमैन के लिए भी यहाँ दिया गया है। इसी तरह से बेंगलोर का है, भोपाल का है, भुवनेश्वर का है, चंडीगढ़, चेन्नई, गुवाहाटी, हैदराबाद, जम्मू, जयपुर, कानपुर, कोलकाता, मुंबई, नागपुर, न्यू दिल्ली, पटना, तिरुवनंतपुरम। तो इन सभी सिटीज़ में आरबीआई के ऑफिस हैं। तो इनमें जैसे एससी के लिए टोटल पच्चीस पोस्ट है, एसटी के लिए सेवेंटी फाइव है, ओबीसी के लिए टू हंड्रेड इलेवन है, ईडब्ल्यूएस के लिए सेवेंटी सिक्स है, जनरल के लिए फोर हंड्रेड फिफ्टी फोर है। टोटल पोस्ट की बात करें दोस्तों तो एट हंड्रेड फोर्टी वन है। और यहाँ पे फिजिकल हैंडीकेप के लिए और एक्स सर्विसमैन के लिए दोनों श्रेणियों में इनको डिवाइड करके निकाला गया है। अगर आप नियर बाई किसी भी सिटी से बिलोंग करते हैं तो इनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बात होगी कि लास्ट डेट कब है, स्टार्टिंग डेट कब है और इनकी जो पोस्ट है उनका डिवाइडेशन किस तरीके से किया गया है। अब जो नेक्स्ट है दोस्तों वो बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, चाहे वो एज से रिलेटेड हो या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड हो। यहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हैं कि यहाँ फिजिकल हैंडीकेप के लिए दिया गया है, रिजर्वेशन से रिलेटेड भी यहाँ पे सारी चीज़ें दी गई है। तो आप ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू भी आप ये डाउनलोड करके ये सारी चीज़ें हैं वो अच्छे से पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, जो सबसे पहले है एज के लिए। तो एज के लिए इसमें दोस्तों दे रखा है अट्ठारह से पच्चीस वर्ष का, और इसमें आपका दो फरवरी, दो फरवरी उन्नीस सौ छियानवे से पहले का जन्म नहीं हो रखा हो, और जो दूसरा इसमें दे रखा है एक फरवरी दो हज़ार तीन, तो इसके बीच में आपका जो डेट ऑफ बर्थ है होनी चाहिए। इनके अलावा अगर रिजर्व कैटेगरी की बात करें तो रिजर्व कैटेगरी में यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया गया है। एस सी एस टी के लिए पाँच साल का दिया गया है और ओ बी सी के लिए इसमें तीन साल का दिया गया है। अगर आपकी तीस साल तक है तो आप अप्लाई कर सकते हैं एस सी एस टी में। ओ बी सी में अगर आपकी अट्ठाईस वर्ष तक की आयु हो रही है तो इसके लिए आप एलिजिबल हैं। अब जो नेक्स्ट है दोस्तों बात करते हैं फिजिकल हैंडीकैप के लिए। तो फिजिकल हैंडीकैप के लिए भी जनरल और ई डब्ल्यू एस के लिए दस साल का दिया गया है और ओ बी सी के लिए तेरह साल का है और एस सी एस टी के लिए पंद्रह साल का इसमें दिया गया है। और एक्स सर्विसमैन के लिए भी यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया गया है। तो ये बात होगी दोस्तों एज क्राइटेरिया की। अब जो नेक्स्ट है दोस्तों वो बात करते हैं कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड है। तो दोस्तों क्वालिफिकेशन में इसमें ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं की गई है, आपके पास होनी चाहिए क्वालिफिकेशन में टेंथ पास। टेंथ पास है आप तो आप टेंथ पास है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, जैसे कि यहाँ पे देर का टेंथ स्टैंडर्ड का होना चाहिए। और इसके अलावा आपके पास लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए कि जैसे अगर आप साउथ साइड के किसी भी आरबीआई के ऑफिस में आप अप्लाई करना चाह रहे हैं तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज का भी आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए कि आप बोल सकें। और जैसे कि जो हिंदी भाषी जो राज्य हैं अगर उनमें आप अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको हिंदी का नॉलेज होना ज़रूरी है। तो ये हो गई दोस्तों इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की एज और इसमें दूसरा है क्वालिफिकेशन के लिए। अब जो नेक्स्ट है दोस्तों बात करते हैं कि इसमें जो सिलेबस है और जो एग्ज़ाम पेपर है वो किस तरीके से आएगा। दोस्तों अगर एग्ज़ाम पेपर की बात करें तो इसमें रीजनिंग का पेपर आएगा, इंग्लिश का आएगा, जी के जी एस का आएगा और न्यूमेरिकल एबिलिटी का आएगा। रीजनिंग का इसमें 30 क्वेश्चन रहेंगे, 30 मार्क्स करेंगे। जनरल इंग्लिश के भी सेम 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स के और जी के जी एस जनरल अवेयरनेस के 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स के और न्यूमेरिकल एबिलिटी मैथ्स के 30 क्वेश्चन और 30 मार्क्स के रहेंगे। टोटल क्वेश्चन 120 रहेंगे और 120 मार्क्स के आपको टाइम दिया जाएगा 90 मिनट का, डेढ़ घंटे का आपको इसमें टाइम दिया जाएगा। ये कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट रहेगा, ऑफलाइन मोड का टेस्ट नहीं रहेगा, सीबीटी बेस्ड पे आपका टेस्ट लिया जाएगा। इसमें जो आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी दोस्तों वह वन फोर्थ इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी, तो ऐसा ना सोचिए कि इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो दोस्तों बात हो गई इसमें आपकी स्टार्टिंग डेट की, लास्ट डेट की, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो गया, आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑनलाइन रहेगा या ऑफलाइन रहेगा और सिलेबस की भी बात हो गई। अब दोस्तों जो नेक्स्ट है सबसे इम्पोर्टेंट है कि इसमें जो फीस है वो कितनी लगेगी, चाहे वो एस सी एस टी हो या ओ बी सी हो, सभी के लिए। तो इसमें जो पचास रुपये दे रखे हैं दोस्तों वो तो है S C S T physical handicap और एक्स सर्विसमैन के लिए, और चार सौ पचास रुपये है O B C E W S general category के लिए। तो ये सारी डिटेल्स दोस्तों इस जो नोटिफिकेशन में आपको दी गई है। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको डिटेल्स में जो आरबीआई का ऑफिस अटेंडेंट की जो पोस्ट निकाली गई उसके बारे में आपको डिटेल्स में सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी है ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए। जो जो मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको जानना ज़रूरी है। और अगर आपको ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो आप आरबीआई की वेबसाइट से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको स्टेप बाय स्टेप आपको एप्लीकेशन फॉर्म किस तरीके से फिल करना है तो उसकी अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तो मैं आपको इसके लिए एक सेपरेट वीडियो भी प्रोवाइड करवा दूंगा। तो I hope आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर किसी तरह कोई डाउट है, कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसी तरह की अन्य लेटेस्ट रिक्रूटमेंट की जो भी नोटिफिकेशन जारी किया जाता है तो उसके बारे में आपको समय समय पर वीडियो मिलते रहेंगे। तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।